नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका मेरे खास प्रोग्राम राजनीतिक गलियारा में। आज का मुद्दा है शिवपाल सिंह यादव को कब मिलेगी बड़ी जिम्मेदारी। जी हाँ, यहाँ पर आपको बता दें कि हमने एक रिपोर्ट आपके साथ साझा की थी जिसमें यहाँ पर उनके प्रदेश अध्यक्ष बनाने की बात की गई थी, लेकिन यहाँ पर एक बड़ी जानकारी सामने आई है कि उन्हें महासचिव बनाया जा सकता है, उन्हें यहाँ पर नेता प्रतिपक्ष बनाया जा सकता है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि इस तरीके की जानकारी लगातार बनी हुई है, लेकिन यहाँ पर लोकसभा चुनावों में भी उन्हें इटावा सीट से खड़ा किया जा सकता है, इस तरीके की भी जानकारी है। अब यहाँ पर देखा जाए तो शिवपाल सिंह यादव के akhilesh yadav के साथ मिल जाने की वजह से डिम्पल यादव ने जीत देखी थी, तो क्या यहाँ पर akhilesh yadav अब आने वाले समय में जीत हासिल करना चाहते हैं तो क्या शिवपाल उनके साथ जुड़े रहेंगे? इसका सबूत महज दो से तीन दिन पहले मिल चुका था जब सपा और प्रसपा का विलय हुआ था। तब यहाँ पर दोनों नेताओं ने कहा था कि हम साथ थे, साथ है और साथ रहेंगे, समाजवाद था, समाजवाद है और समाजवाद रहेगा। इस तरीके से दोनों नेता अपनी बात रखते नजर आए। लेकिन आज के इस खास प्रोग्राम में हम बात यहाँ पर करेंगे यहाँ पर शिवपाल सिंह यादव को प्रदेश अध्यक्ष बनाने की जिम्मेदारी को लेकर, क्योंकि यहाँ पर नेता प्रतिपक्ष के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ किस तरीके से हमारे सहयोगियों ने अपनी राय रखी थी, क्योंकि वो भी लगातार उत्तर प्रदेश की हर एक खबर को, हर एक सियासत में हलचल हो रही हलचल को लेकर लगातार कवरेज कर रहे हैं। तो चलिए अपने सहयोगियों से जानेंगे कि आखिरकार प्रदेश अध्यक्ष को लेकर क्या कुछ उनकी राय है, यहाँ पर शिवपाल सिंह यादव वो जिम्मेदारी कैसे संभाल सकते हैं, क्या बदलाव देखने को मिल सकता है सपा पार्टी में, क्या यहाँ पर akhilesh yadav की जीत आने वाले समय में 2024 के चुनावों में, यहाँ पर हो रहे उपचुनावों में क्या पूरी तरीके से फाइनल मानी जा सकती है? अभी भी सवाल यही बना हुआ है कि आखिरकार शिवपाल सिंह यादव को कब, किस दिन यहाँ पर बड़ी जिम्मेदारी दी जाएगी, क्योंकि लगातार खबरें बनी हुई है बड़ी जिम्मेदारी को लेकर। अब यहाँ पर हमने आपको जानकारी दी कि शायद लोकसभा चुनावों में भी उन्हें खड़ा किया जा सकता है और यहाँ पर समय रहते कहीं ना कहीं उन्हें तीन जिम्मेदारियाँ दी जा सकती है, ये भी बताया जा रहा है। जिन जिम्मेदारियों को लेकर हमने नेता प्रतिपक्ष की भी बात की थी, जिसमें महासचिव की भी बात की थी और यहाँ पर प्रदेश अध्यक्ष और राष्ट्रीय अध्यक्ष की भी बात की थी, तो लगातार उनको उनकी मांगों को लेकर, उनकी जिम्मेदारियों को लेकर लगातार यहाँ पर ऐलान पे ऐलान होने की बात की जा रही है, लेकिन जिम्मेदारी अभी तक नहीं मिली और यहाँ पर मैनपुरी चुनाव में जीत हासिल किए हुए भी दिन बीत चुके हैं। तो मैं अपने न्यूज़ रूम में मौजूद हूँ, मेरे साथ प्रियांशी यहाँ पर है, उनसे सवाल करेंगे कि आखिरकार शिवपाल सिंह यादव को अगर देखा जाए तो कौन सी जिम्मेदारी के लिए वो यहाँ पर कहीं ना कहीं आ, मतलब कि देखे जाते कि उन्हें जिम्मेदारी मिलनी चाहिए। अभी यहाँ पर जानकारी सामने आ रही कि लोकसभा में कहीं ना कहीं खड़ा किया जा सकता है, लेकिन उससे पहले बात करें उनके यहाँ पर राष्ट्रीय अध्यक्ष और प्रदेश अध्यक्ष पद को लेकर जिसकी मांगे की जा रही है, तो क्या लगता है कि कौन सी जिम्मेदारी उनको मिलनी चाहिए?
देखिए, अगर shivpal yadav के को अगर जिम्मेदारी देने की बात की जाए तो shivpal yadav सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव के चले जाने के बाद एक ऐसे नेता और एक ऐसे शख्स हैं जो पूरी की पूरी पार्टी को मजबूत बना सकते हैं। फिलहाल देखा जाए तो मैनपुरी लोकसभा चुनाव को लेकर उन्हें आगे किया गया, उन्हें मनाया गया, यहाँ तक कि डिम्पल यादव खुद उन्हें फ़ोन कॉल फ़ोन की थी और उस वक्त उन्होंने बातचीत की थी कि अभी के चुनाव हैं और अभी के चुनाव हम लड़ सकते हैं, लेकिन आने वाले वक्त में उन्हें भी नहीं पता कि डिम्पल यादव कहाँ से चुनाव लड़ेंगी, तो उनके लिए एक तरीके से ये आखिरी मौका रहा। तो उन्होंने मनाया कि अभी का वक्त है तो आपको आना ही चाहिए। और ठीक दूसरे ही दिन akhilesh yadav डिम्पल यादव के साथ उनके घर भी पहुंचे, उनके आवास पहुंचकर उनसे मुलाकात की। तो इस तरीके से उन्हें मनाया गया, क्योंकि डिम्पल और अखिलेश बखूबी जानते हैं कि shivpal yadav ही हैं जो एक बार फिर से यूपी की सियासत में कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी की वापसी करा सकते हैं और लोकसभा चुनाव तक पहुंचा सकते हैं। अभिराम यादव जी ने कहा कि साफ तौर पर कि पार्टी को नेशनल लेवल पर ले जाना है। पीएम पद की दावेदारी को लेकर उन्होंने बात कही कि नेताजी यही चाहते थे। तो इस तरह से देखा जाए shivpal yadav काफ़ी ज़्यादा मायने रखते हैं। shivpal yadav एक ऐसे नेता हैं जिसके लिए बीजेपी भी यहाँ पर पूरी पूरी ताक में बैठी हुई है। केशव प्रसाद मौर्य ने, डिप्टी सीएम जो है, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि अगर वह हमारे खेमे में आते हैं, बीजेपी में आते हैं तो बहुत ही अच्छी बात होगी। और उनसे पहले भी ऐसे कई नेता रहे हैं, यहाँ तक कि यहाँ पर जो मुलायम सिंह यादव जी के जो समधी रहे उन्होंने भी हाँ यही बात कही कि shivpal yadav का इस पार्टी में काफ़ी अपमान हुआ है तो उन्हें बीजेपी की तरफ रुख कर लेना चाहिए। अगर शिवपाल बीजेपी की तरफ जाते तो शायद हमें कुछ अलग ही रणनीतियाँ देखने को मिलती, क्योंकि दावे यहाँ पर उनके बेटे आदित्य यादव को लेकर किए गए। अपर्णा बिष्ट यादव पहले से ही उस पार्टी में है, अगर शिवपाल वहाँ पर जाते तो कहीं ना कहीं उनके बेटे को राजनीति में यहाँ पर एक मजबूती मिल जाती। लेकिन अब दावा ये किया जा रहा है कि शिवपाल को तो जिम्मेदारी मिलेगी मिलेगी। यहाँ पर देखा जाए ना सिर्फ नेता प्रतिपक्ष का पद है, प्रदेश अध्यक्ष का है, महासचिव का भी है, तो ऐसे कई पद हैं। लेकिन प्रदेश अध्यक्ष पद एक ऐसा पद है, विधानसभा में रहकर उन्हें एक अलग ही यहाँ पर देखा जाए रुतबा जो उनका देखने को मिलेगा। और दूसरी ही तरफ देखा जाए तो अगर वह प्रदेश अध्यक्ष पद की कमान संभालते हैं तो यहाँ पर जो अन्य जो क्षेत्र हैं, जो अलग अलग दल हैं, उनको वह मनाने में काफ़ी ज़्यादा कामयाब साबित हो सकते हैं, क्योंकि कई ऐसे नेता हैं जो उनसे रूठे हुए हैं, कई ऐसी पार्टियां हैं जो सपा से रूठी हुई हैं। akhilesh yadav ने ओपी राजभर को विदाई दे दी। ओपी राजभर कहते हैं कि उन्होंने मुझे तलाक दे दिया यूपी के विधानसभा चुनाव के बाद। तो अब देखा जाए तो कहीं ना कहीं वो उस पार्टी को एक बार फिर से अपनी पार्टी में जोड़ने के लिए shivpal yadav अगर आगे आएंगे, उन्हें प्रदेश अध्यक्ष की कमान सौंप दी जाएगी, तो मुझे लगता है एकजुटता का संदेश देखने को मिलेगा यूपी की सियासत में। जो विपक्ष दावा कर रहा है लोकसभा चुनाव के लिए कि विपक्ष एकजुट हो जाएगा तो केंद्र से बीजेपी को हटाया जा सकता है, अगर ऐसा होता है तो जाहिर सी बात है शिवपाल यहाँ पर कामयाब जरूर साबित होते हुए नजर आएंगे।
तो आपने यहाँ पर बात मनमुटाव की की, यहाँ पर बहुत सारी पार्टियां हैं जो लगातार सपा से नाराज चल रही है। अगर यहाँ पर मैं मायावती को लेकर बात करूँ तो मायावती को लेकर आज भी खबरें कुछ सामने आई थी कि आजम खान को लेकर लगातार वो यानी कि तंज कसती नजर आ रही है akhilesh yadav पर, और यहाँ पर उन्होंने कह दिया है कि बीजेपी और सपा जो है वो एक साथ हो गई है यहाँ पर, और वो चुनौतियाँ देती नजर आए। तो क्या लगता है आने वाला जो समय है दो हज़ार चौबीस के मद्देनजर अगर देखा जाए तो किस तरीके से चुनौती अखिलेश और शिवपाल के लिए नजर आएगी मायावती?
जाहिर सी बात है यहाँ पर एक बड़ी चुनौती देखने को मिल सकती है, क्योंकि मायावती बार बार यहाँ पर सपा और बीजेपी पर तंज कस रही है। उन्होंने एक बात कही कि कहीं ना कहीं ये इनकी रणनीतियां रही। यहाँ पर देखा जाए तो बीजेपी और सपा ने खेल खेल दिया और मुस्लिम वोट बैंक को अब बच के रहना चाहिए आने वाले समय में जितने भी चुनाव होंगे। तो अब आजम खान के दर्द पर बार बार वह अपनी दर्द को जाहिर करती हुई नजर आ रही हैं। तो ऐसे में देखा जाए बसपा सुप्रीमो मायावती, जिन्होंने अपने प्रत्याशियों को तो आगे नहीं किया गया, आगे नहीं किया तीनों ही सीटों पर, रामपुर, मैनपुरी और खतौली पर। लेकिन अब सवाल यहाँ पर यही खड़ा होता है कि आखिरकार क्या यहाँ पर सपा में एक नई टूट देखने को मिल सकती है उनकी यहाँ पर एंट्री से, वो वक्त के साथ साथ पता चलेगा। लेकिन मायावती का यहाँ पर जो दावपेच है वो लोकसभा चुनाव को लेकर है। ओपी राजभर ने खुद खुलासा किया था कि फोन पर उनकी बातचीत होती रहती है, लेकिन मायावती से जब मिलने की बात उन्होंने कही, आजमगढ़ उपचुनाव को लेकर भी उन्होंने बात कही, लेकिन उन्होंने कह दिया कि मिलेंगे नहीं, अगर मिलेंगे तो हंगामा हो जाएगा। ये बात हम बखूबी समझ सकते हैं, क्योंकि साल 2019 में सपा और बसपा का गठबंधन रहा, लेकिन साल 2022 में यूपी के विधानसभा चुनाव सपा ने अकेले ही लड़े, लेकिन हार का सामना किया। तो ओपी राजभर उसी आधार पर बात कर रहे हैं कि अगर यहाँ पर गठबंधन होता तो शायद हम जीत हासिल कर लेते, इस तरह से वह बात कहते हुए नजर आए हैं। तो ओपी राजभर की पूरी पूरी चुनौतियां यहाँ पर यही देखने को मिल रही हैं कि लोकसभा चुनाव है, लोकसभा चुनाव को देखते हुए बसपा भी चल रही है, सभी पार्टी सभी दल यही कर रहे हैं। लेकिन फिलहाल देखा जाए शिवपाल की रणनीतियां भी यहाँ पर लोकसभा चुनाव को लेकर ही रहेंगी। अब देखना ये दिल, दिलचस्प होगा कशिश कि ओपी राजभर जो यहाँ पर गुणगान कर रहे हैं बसपा के, क्या वह सपा में वापसी एक बार फिर से कर पाएंगे? अगर यहाँ पर शिवपाल उन्हें मनाने में कामयाब हो जाते हैं तो मेरे ख्याल से प्रदेश अध्यक्ष का पद उनके लिए काफी ज्यादा शानदार होगा, लेकिन नेता प्रतिपक्ष का पद भी काफी ज्यादा शानदार है। लेकिन सवाल वहां पर यही खड़ा होता है कि जो akhilesh yadav राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद अपने पिता को वापस नहीं किए, वो शिवपाल को भला अपना नेता प्रतिपक्ष का पद कैसे सौंप सकते हैं?
देखिए, वो बात तो जरूर है यहाँ पर कि जब अपने पिता को वो पद नहीं दे पाए तो यहाँ पर शिवपाल को कैसे देंगे। यहाँ पर मेरा सवाल अबरार से भी रहेगा, प्रदेश अध्यक्ष पद को लेकर ही लगातार अब यहाँ पर जानकारी सामने आ रही है। अबरार की तीन पद ऐसे जो कहीं ना कहीं इन तीनों में से जिम्मेदारी दी जा सकती है शिवपाल को। यहाँ पर प्रियांशु ने अपनी बात रखी कि अगर वो पद शिवपाल के पास है, मुलायम को नहीं दिया तो कैसे देंगे यहाँ पर शिवपाल को, तो उसको लेकर आपको क्या लगता है कौन सा पद उनके लिए ज्यादा बेहतर है यहाँ पर?
देखिए, अभी जिस तरीके से चर्चाएं चल रही थी कि नेता प्रतिपक्ष उन्हें बनाया जा सकता है, क्योंकि डिम्पल यादव की जीत में एक बड़ी भूमिका उनकी रही है और इसी वजह से akhilesh yadav कहीं ना कहीं आ, पार्टी में भी उनको कोई बड़ी जिम्मेदारी देना चाहते हैं। और साथ ही ये भी खबरें आ रही है कि उन्हें हो सकता है कि जसवंत नगर विधानसभा सीट से इस्तीफा दिलवाकर 2024 के लोकसभा चुनाव में जो है इटावा या फैज़ाबाद लोकसभा सीट से चुनाव लड़वाया जाए और फिर उन्हें केंद्र की सियासत में समाजवादी पार्टी के और ज़्यादा विस्तार के लिए काम करने को कहा जाए। फिलहाल देखा जाए तो इस समय shivpal yadav akhilesh yadav की भी मजबूरी है और खुद akhilesh yadav को इस समय जो है उस तरीके के अनुभवी नेताओं की ज़रूरत है, क्योंकि वो अकेले पड़ चुके हैं। और बात की जाए shivpal yadav के राजनीतिक अनुभव की तो काफ़ी ज़्यादा है, भारतीय जनता पार्टी के साथ भी उनके ताल्लुकात अच्छे रहे, तो जाहिर सी बात है कि राजनीति को आप बहुत बेहतर ढंग से समझते हैं akhilesh yadav से भी ज़्यादा। तो ऐसे में कहने के akhilesh yadav ये चाह रहे हैं कि पार्टी को अगर और ज़्यादा राजनीतिक राष्ट्रीय स्तर पर विस्तार देना है तो जाहिर सी बात है कि akhilesh yadav को कहीं ना कहीं
तो एक आखिरी सवाल है छोटा सा, क्या प्रदेश अध्यक्ष का पद उनके लिए बेहतर है या नहीं?
देखिए, प्रदेश अध्यक्ष को लेकर के जहां तक सवाल है आपका, तो उस पद को लेकर के akhilesh yadav नहीं चाहेंगे कि जिम्मेदारी उनको मिलनी चाहिए, क्योंकि समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में ही मजबूत है और जाहिर सी बात है कि अगर shivpal yadav को ही ये बड़ा पद दे दिया जाएगा तो पार्टी पर से नियंत्रण जो है akhilesh yadav का ख़त्म होता नजर आएगा और पूरी तरीके से shivpal yadav के कब्जे में पार्टी आ जाएगी।
तो कहीं ना कहीं माना जा सकता है कि अखिलेश ये तो नहीं चाहेंगे कि पार्टी की पूरी कमान यहाँ शिवपाल के हाथों में चली जाए। हाँ, लेकिन ज़रूर उन्हें बड़ा पद दिया जाएगा, क्योंकि लगातार उनके समर्थकों में भी यही देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर शिवपाल सिंह यादव को इसी तरीके से आगे बढ़ाया जाए। लेकिन सवाल मेरा आप लोगों से भी यही है कि आखिरकार आप क्या चाहते हैं, शिवपाल को नेता प्रतिपक्ष का पद मिले या फिर महासचिव का या फिर प्रदेश अध्यक्ष का? इसको लेकर अपनी राय जरूर दीजिएगा और बाकी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।